नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं ACC लिमिटेड के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देखेंगे रिजल्ट्स को। यहाँ पर रिजल्ट है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं सितंबर 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखेंगे third number point total income को। सितंबर 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी तीन हजार आठ सौ बारह दशमलव तीन एक करोड़ की। जून 22 क्वार्टर में ये हुई चार हजार पांच सौ बाईस दशमलव दो आठ करोड़ की और सितंबर 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई है चार हजार संतावन दशमलव जीरो आठ करोड़ की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेस पे हमें 6% की वृद्धि इनकम में होते हुए दिखाई दे रही है। अगर बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें जो टोटल इनकम है उसमें कमी होते हुए नजर आ रही है। अब हम देखेंगे एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। सितंबर इक्कीस क्वार्टर में तीन हजार दो सौ चार दशमलव चार जीरो करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस थे। जून 22 क्वार्टर में चार हजार दो सौ इक्कीस दशमलव सात चार करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में चार हजार एक सौ बासठ दशमलव एक तीन करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर इक्कीस क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेस पे हमें 30% की वृद्धि एक्सपेंसेस में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे हमें जो एक्सपेंसेस हैं उसमें कमी होते हुए नजर आती है। अब बात करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो बात करते हैं ninth number point profit oblique loss before tax की। सितंबर इक्कीस क्वार्टर में छह सौ नौ दशमलव नौ पांच करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। जून 22 क्वार्टर में तीन सौ चार दशमलव आठ नौ करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में एक सौ अठारह दशमलव तीन सात करोड़ के लॉस बिफोर टैक्स हुए हैं। तो profit oblique loss before tax को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर इक्कीस क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेस पे हमें जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है उसमें कमी होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी हमें कंपनी के प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट होते हुए नजर आते हैं। अब देखेंगे इलेवेंथ नंबर पॉइंट को, सबसे नीचे दिए गए हैं profit oblique loss for the period, मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट या नेट लॉस की। तो सितंबर इक्कीस क्वार्टर में चार सौ पचास दशमलव दो एक करोड़ के नेट प्रॉफिट थे।
जून बाईस क्वार्टर में दो सौ सत्ताईस दशमलव तीन पांच करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए और सितंबर बाईस क्वार्टर में सतासी दशमलव तीन दो करोड़ के नेट लॉस हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट आप एक लॉस को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर इक्कीस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेस पे हमें कंपनी के प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून बाईस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी हमें कंपनी के प्रॉफिट लॉस में जाते हुए दिखाई देते हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स को देखें तो चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, दोनों में ही हमें कंपनी के प्रॉफिट लॉस में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। कंपनी का परफॉर्मेंस काफी ज्यादा खराब होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो रिजल्ट काफी खराब आए हैं, कंपनी का परफॉर्मेंस खराब हुआ है। धन्यवाद।